हेलो दोस्तों, ये class seven math chapter number first पूर्णांकों की समझ और ये लेक्चर नंबर एट है। और आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं पूर्णांकों में भाग संक्रियाएँ, यानी डिवीजन ऑपरेशन इन इंटीगर्स, यानी कि हमें किस तरह से भाग करना है पूर्णांक में, उनके बारे में हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। जैसे कह रहा है भाग गुना की विपरीत प्रक्रिया है, यानी भाग जो है गुना की विपरीत प्रक्रिया है। अगर जहाँ पे देखिए भाग है तो आप इसे गुना में बदल देंगे, इसी को हम कहेंगे विपरीत प्रक्रिया। कह रहा है भाग गुना की विपरीत प्रक्रिया है, ये तो हम समझ गए। कह रहा है चार गुना सात करेंगे तो ये हो जाएगा अट्ठाईस, वही अट्ठाईस में भाग दिए सात से तो इसका मतलब चार आया। ये कैसे चार आया उसके बारे में भी हम यहाँ पे समझ लेते हैं। जैसे ये अट्ठाईस है, यहाँ पे है भाग गुना की विपरीत प्रक्रिया है, यानी यहाँ पे जो भाग का चिन्ह है तो इसके बदले में हमें यहाँ पे गुना का चिन्ह देना पड़ेगा और ये जो सात है इसको हम पलट देंगे, लिखेंगे एक बट्टे सात। तब होगा क्या, इस सात का टेबल पढ़ेंगे और अट्ठाईस खोजेंगे, सात चौके अट्ठाईस यानी चार बार में पूरी तरह से कट गया, तो यहाँ पे लिखेंगे चार, और चार गुना एक करेंगे तो यही हो जाएगा चार, यही हो गया आंसर। अब यहाँ पे है पाँच गुना चार बराबर बीस, पाँच चौके बीस हुआ, अब बीस में वही भाग दे दिया चार से तो इसका मतलब पाँच, यानी ये जो गुना यहाँ पे देख रहे हैं गुना है, ये उस तरफ जाएगा तो भाग होगा और चार से भाग लगेगा तो ये पाँच बार में पूरी तरह से कट जाएगा। आगे हम देखते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे भाग संक्रियाओं के गुण, भाग संक्रियाओं के गुण क्या होते हैं उनके बारे में कह रहा है माइनस छः भागा माइनस दो बराबर तीन, कह रहा है पूर्णांक संख्या है, परंतु माइनस दो भागा माइनस छः बराबर माइनस दो बटे माइनस छः पूर्णांक संख्या नहीं है। यहाँ पे दिखा देते हैं, लिखा हुआ है नहीं है, इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पे देखिए ये कटने के बाद आ चुका है पूर्णांक संख्या के रूप में, देख सकते हैं। लेकिन जब इसको हम काटेंगे तो ये पूर्णांक संख्या नहीं है, क्योंकि ये बटे में है एक बटे तीन, जबकि पूर्णांक संख्या जो है यहाँ पे पूर्णांक संख्या तो है ही नहीं, क्योंकि उसमें होता है क्या कि कभी भी बटे में नहीं होता है, वह उसमें प्लस वाला पॉइंट और माइनस वाला पॉइंट दोनों होना चाहिए, लेकिन इसमें तो देखते हैं सिर्फ प्लस वाला ही पॉइंट है। आगे देखते हैं, कह रहा है किन्हीं दो पूर्णांकों का भागफल एक पूर्णांक होगा या नहीं, नहीं भी होगा, यानी इसमें कह रहा है दो पूर्णांकों का भाग जो है भागफल एक पूर्णांक संख्या हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। यहाँ पे सबका केस है बारी बारी से दिया हुआ। पहला केस है यहाँ पे माइनस बारह भागा चार बराबर आया तीन, माइनस बारह भागा माइनस चार, यहाँ पे उसका उल्टा लिख दिए हैं। वहीं यहाँ पे है माइनस चार भागा माइनस बारह बराबर माइनस चार बटे माइनस बारह। यहाँ पे है डज नोट, इसको देख लीजिए। यहाँ पे हम जो क्वेश्चन लिखे हैं यहाँ पे फिर कह रहा है अतः भाग में क्रम विनिमय गुण नहीं है, भाग जो है उसमें हम क्रम विनिमय का गुण लागू नहीं कर सकते। कह रहा है माइनस चार भागा जीरो बराबर अपरिभाषित, यानी माइनस चार में अगर हम जीरो से भाग देते हैं तो यह अपरिभाषित है। अपरिभाषित कहने का मतलब इसे परिभाषित नहीं किया जा सकता। पाँच भागा जीरो है तो इसे अपरिभाषित कहेंगे। कह रहा है किसी भी पूर्णांक को शून्य से भाग करना अर्थहीन है, किसी भी पूर्णांक में कह रहा है शून्य से गुना करना अर्थहीन है। शून्य में किसी पूर्णांक शून्य को छोड़कर छोड़कर से भाग करने पर भागफल शून्य प्राप्त होता है। इसका मतलब कह रहा है यहाँ पे शून्य में किसी पूर्णांक शून्य को छोड़कर से भाग करने पर भागफल शून्य प्राप्त होता है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।